Welcome back मैं फिर से आ चुका हूँ लेकिन आज मैं आप लोगों को ले के चलने वाला हूँ अपने साथ गुमाने लेकिन मुझे नहीं पता कि आप लोग मेरे साथ जाने कहां वाले अगर आपको पता है तो आप मुझे बता सकते हैं लेकिन जैसे ही मैंने आपसे ये कुशन पूछा कि आप जाना कहां चाते हैं आपको पता नहीं आप सोचेंगे सोचने के लिए टाइम लगा रहे हैं लेकिन बिजनस में बिल्कुल भी ऐसा नहीं होना चाहिए अगर आप कोई भी बिजनस रन कर रहे हैं या कोई भी बिजनस आप चला रहे हैं तो आपको अपने objectives याने कि आपको अपने goals clear होने चाहिए कि आपको उसे कैसे perform करना है कब perform करना है और आपके goals के हिसाब से आप अपने company में जो है efforts लगाने वाले हैं तो आज का जो हमारा topic है वो है multiple objectives of business तो ये objectives मतलब है goal का तो चलिए आज का जो हमारा topic है उसे start मैं आपको एक-एक करके ये सारे points clear करूँगा अगर आपको कोई भी doubt आता है आप मुझे comment में बताए क्योंकि अभी चल रहा है हमारा business study का series आपके मैं पूरे doubts clear करूँगा comments में आप अगर कुछ बताते हैं तो मैं उसे clear करूँगा तो सबसे पहला point यहां मैंने लिका है objectives are the end towards which the activities of business are directed देखो जब कभी भी आपको पता नहीं है कि आपको जाना कहा है तो आप जो है इधर से उधर घूमते रहेंगे वैसे ही same business के साथ होता है business में goals का होना objectives का होना बहुत जरूरी है क्योंकि उसी के हिसाब से आप अपने business में जो भी है activities perform करेंगे these are the goals established to guide the efforts of the company आपने goal set किया है और उस goal के according आप अपने activities को perform करेंगे और efforts को उसके accordingly लगाएंगे आपको पता है कि आपको एक होवर में 14 runs बनाने हैं तो आप उसके हिसाब से first ball से जो है betting करेंगे वैसे ही अगर आपको पता है कि आपके goals क्या है business में तो उसी के according जो है आप starting से perform करेंगे अपने efforts लगाएंगे As far as the possible a businessman must set up objective जैसे जैसे businessman अपने organization में objective set करने लगते हैं उनके business में growth आने लगता है उनका performance अच्छा होने लगता है as compared to other जो objective set up नहीं करते तो वोप आपको यहां तक clear हो गया होगा objective should not be set up in general term तो objective कभी भी set up नहीं होना चीए general terms में इसका मतलब है अज चलते हैं घूमने चले जाएंगे बस यह हो गया planning लेकिन आपको पता नहीं यह objective हमने set तो किया गूमने जा रहे लेकिन यहां पर clear नहीं है कब जाएंगे कैसे जाएंगे और किस vehicle में जाएंगे और कहां जाएंगे तो आपको A to Z हर एक चीज जो है clear रहना चाहिए इसलिए मैंने यहां बताया है कि आप general term में अगर बोलते हैं जैसे general objective is increase in sale आपने बोला अपने organization में कि हम जो है sale को increase कर देंगे यह general way हम है वही चीज अगर आप अपने organization में specific objective set करते हैं और यही आपको करना है ठीक है increase in sale by 10% in one year time इसका मतलब क्या हो जाता देखो यहां पे A to Z सारा चीज आपका goal clear है कि आपको sale 10% से increase करना है और increase कितने साल में करना एक साल के अंदर लेकिन यहां तो ना तो time है ना तो percentage है तो आप उसके basis पर अपने efforts क्या लगाएंगे increase हो रहा sale 1% भी हुआ तो आप खोस हो जाएंगे तो यह तो हुआ ही नहीं न objective आपके objective जो है हमेशा क्या होना चाहिए specific objectives होने चाहिए तो hope आपको यहां तक clear हो गया होगा the businessmen always have multiple objectives they cannot follow only one objective तो businessmen जितने भी होते हैं ना वो multiple objectives अपने business organization में ले करके चलते हैं ठीक है? वो सिर्फ और से एक objective के basis पर अपने efforts नहीं लगाते ठीक है? तो आप भी अगर कभी भी organization चलाएंगे ठीक है? तो आप लोगों को specific objective रखने हैं और multiple objectives अपने business में set करने हैं ठीक है? all objectives are important in business but the most important objective of every business is earning profit तो देखो बहुत सारी organization है वो objective रखना important है multiple objectives आप अपने business में रखिये लेकिन अप सारे organizations में एक objective जो है सबसे ज़ादा important होता है वो होता है earning profit ये objective आपको set करके चलना ही है देखो कोई भी organization ये नहीं चाहता है कि उसे loss हो या वो जितने में खरीद रहा है उतने में ही बेजे तो आप हमेशा ये याद रखिये कि जब कभी भी objective की बात हो तो सबसे ज़ादा important आपको अपने organization में कौन सा objective रखना है वो रखना है earning profit तो hope आपको अभी तक ये सारे points clear हो गए होंगे specific objective, general objective ये क्या है ये भी clear हो गया होगा तो अब हम चलते हमारे इसी के objective को जो है three categories में और classify किया गया उसे हम discuss करेंगे तो चलते हैं अब हम एक एक करके तीनों objectives को समस्थ Business के objectives को mainly three categories में classify किया गया उसमें से सबसे पहला आपका है economic objectives उसके बाद social objectives और human जिसे हम individual objectives भी कहते हैं तो एक एक करके हर एक objectives को हम detail में discuss करेंगे जिससे की आपको case studies solve करने में help हो तो चलिए देखते है अब जो हम discuss करेंगे वो है economic objective और economic objective तो होगा क्योंकि business की बात करेंगे और जब कभी भी business की बात करेंगे तो business होता है economic activity और तभी तो ये economic objective भी तो कहलाता है तो कोई भी organization economic objective को follow करता है GPS से तो GPS से हम मतलब है G for growth, P for profit और S for survival यानि कि आपको अगर organization में economic objective follow करने हैं तो आप GPS follow करेंगे तो सबसे पहला growth है growth से मतलब क्या है देखो कोई भी organization का growth measure किया जाता है उसके sales से number of employees से number of branches से और number of products से तो वो growth rate वो अपनी organization को कैसे expand कर रहे हैं वो कैसे पता चलेगा तो देखते यहाँ पे क्या लिखा हुआ है business organization must grow and expand their activities याने कि business organization अपने business को grow करेंगे और अपने activities को expand करेंगे ताकि उनका organization जो है smooth functioning हो पाए और market में अपने competitors को जो है competition दे पाए the success of any organization is measured by the growth rate and growth is measured in the terms of sales number of branches, number of products and number of employees तो मैंने आपको वही बताया कि growth जो है किसी भी organization का sale number of branches और number of products और number of employees से measure किया जाता है कि organization की growth कैसी हो रही है पहले वो कैसा sale कर रहे थे और अब वो कैसे sale कर रहे है पहले कितने branches थे और अब कितने branches है और number of products अब कैसे वो नए products launch कर रहे हैं और नए products को वो expand कर रहे है और number of employees से मतलब है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को employment दे सके तो hope आपको growth यह clear हो गया हो अब हम देखते है profit profit जो है किसी भी business का हर एक organization जो है उनका main objective यही होता है कि वो profit earn करें और profit earn करेंगे तभी तो वो market में survive कर पाएंगे देखो profit जो है न वो business man के लिए एक reward जैसा होता है जो वो risk bear कर रहे है उसके बदले में उन्हें क्या मिलेगा उन्हें मिलेगा profit तो वही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है the most important objective of every organization is earning profit हर एक organization का main objective जो होता है important objective जो होता है वो profit होता है profit is essential for survival, growth and expansion of the business याने कि कि किसी भी organization को अगर market में survive करना है तो profit कमाना है growth करना है तो profit कमाना है और business को बढ़ाना है तो भी profit कमाना है profit जो है वो reward है, profit किसका reward है businessman के लिए reward है जो वो risk bear कर रहे है और यहाँ पे last जो हमने लिखा है वो है survival GPS में जो last S है वो है survival the basic purpose of every organization is to survive and exist in the competition market for a long period of time देखो हर एक organization यही चाहती है कि वो market में जादा दिन तक long run तक अपने आपको exist कर पाए यानि कि वो अपने competition competition market में भी अपने आपको जो है competitor को compete कर पाए और अपने आपको अपने market में जो है exist कर पाए और वो तभी possible हो पाएगा जब वो क्या करेंगे अपने profit earn करेंगे और profit earn करेंगे तो उनका cost जो है वो भी cover हो जाएगा अगर वो अपने cost को cover नहीं कर पाएगे profit earn नहीं कर पाएगे तो उनका survival भी जो है organization जो उनका है वो market में जादा दिन तक exist नहीं कर पाएगा और उन्हों जो है shop बंद करना पड़ दाएगा तो उनको अगर shop अपना बंद नहीं कर रहना है तो economic objective को follow करो GPS यह जो है important है तो hope आपको यह clear हो गया होगा तो अब हम देखेंगे उसका दूसरा objective है social objective चलिए उससे भी discuss करते हैं देटेल में ताकि आप लोगों हो case study solve करते समय easy हो जाए तो आप पूरा video end तक देखिए वेटा है ना तो चलिए स्टार्ट करते है social objective अब बिजनस में second जो हमारा था वो है social objectives और इसमें हम जो discuss करने वाले हैं वो है e-pass e-pass क्या है मैं आपसे फिर से आप लोगों के लिए जो है shortcut लेकिया हूँ e-e से employment, p से pollution avoidance, a से avoidance of unfair trade and practices, a से supply of desired quality of products और एक ऐसे है आपका social service and community service तो ओप ये trick भी आप लोगों को अच्छा लगा लेकिन trick तो पता है लेकिन आपको exam में भी तो लिखना है न तो आप लोगों को ये सब जो है detail में understand करना होगा तो चलिए इससे एक एक करके detail में देखते हैं और आप लोगों को लिए case study भी easy होने वाला है तो चलिए देखते हैं सबसे पहले employment generation क्या सबसे पहले हम देखते हैं कि employment generation क्या है Unemployment is a major problem of every society किसी भी अगर आप developing country की बात करेंगे तो unemployment जो है एक बहुत जादा बड़ा problem है major problem है The businessman must create employment opportunity and help in overcoming the problem of developing country तो ऐसे developing country में जहाँ पे unemployment की problem हो रही है वहाँ businessman अपने organization का setup करके start up करके लोगों को employment की opportunity दे रहे है उन्हें जो है काम दे रहे है The business employs people to perform different types of work और businessman जो है उन्हें different types of work perform करने के लिए अपने organization में employ करते है By employing people at a work, a businessman helps in flow of income in the society और businessman लोगों को काम दे करके society में जो है income का flow कर रहे है उन्हें पैसे दे रहे है ताकि वह अपने life को जो है survive कर सके While creating employment opportunity, a businessman must give special consideration to handicapped देखो employment opportunity businessman लोगों को जो है provide तो कर रहे हैं लेकिन वो जो है handicapped लोगों को भी जो है disabled जो होते हैं poor लोग जो होते हैं जो गरीब लोग होते हैं उनको जो है काम दे कर करके वो और भी society के लिए जो है इसलिए ये social objective है society के लिए contribute कर रहे हैं ताकि वो भी अपने society में easily survive कर सके This will improve the public image of the business और इससे होता क्या है कि उनकी repetition जो है वो society में और अच्छी हो जाती है तो hope आपको employment generation clear हो गया होगा तो अब हम देखें ट्रिक में जो पी stand करता है वो stand करता है pollution avoidance के लिए देखो बहुत सारे industries हमारे environment में आ चुके हैं जैसे जैसे industrialization होते जा रहा है pollution भी वैसे ही increase होते जा रहा है और आज की date में industries जो है major problem बन रहे हैं किसका pollution का industry has led the major problem of pollution तो industry जो है वो major problem बन चुके हैं किसके pollution के लिए the industry throw or drain their waste in a lakes, rivers, etc. which pollute the water और industries अपने waste को कहां dispose कर रहे हैं अपने drains को कहां dispose कर रहे हैं rivers और lakes में जिसके कारण क्या हो रहा है water pollute होते जा रहा है the smoke coming out of the chimney of industry pollute the environment और smoke जो industries से निकल रहे हैं वो हमारे environment के air को pollute कर रहे हैं और the business man must adopt the environment friendly techniques of production तो देखो यहाँ पे इतने सारे pollutions air pollution, water pollution जो environment में industries फैला रहे हैं pollute कर रहे हैं तो उसी कैसे business man control करेंगे अब देखो industries का चलना भी important है तो business man लोगों को environment friendly techniques यूज़ करना चाहिए production के लिए जिससे की drain और waste material जो है such away अराम से environment में dispose हो जाए बिना किसी pollution के अब देखो ऐसा तो नहीं है कि pollution एकदम से रुखी जाएगा industries एकदम से बंद हो जाएगे तो हमारे environment को effect करेंगे ही जितने सारे लोग depend है उसको effect करेगा तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है कि directly बंद कर दे तो चलिए देखते हैं next topic हमारा इस पे क्या है pollution avoidance के बाद trick के हिसाब से मैं आपको बताते जाऊंगा तो trick इपास में यह जो है वो stand करता है avoidance of unfair trade and practices इससे मतलब है कि business man जादा profit कमाने के चक्कर में अपने products में मिलावट start कर देते हैं price जादा charge करना start कर देते हैं और क्या करते हैं काला बजारी start कर देते हो ऐसे नहीं करना है क्योंकि वो social objectives को avoid कर रहे हैं और इससे क्या होगा अगर कभी भी public को पता चलता है इस चीज के बारे में तो सिर्फ और सिर्फ उस business man का reputation नहीं जाएगा साथ ही साथ उन्हें punishment भी दिया जाएगा law उन्हें punish करेगा तो वही चीज यहाँ पे लिखा हुआ है देखो unfair trade practices include black marketing, adulteration और overcharging तो जो कोई भी overcharge कर रहा है या मिलावट कर रहा है या black marketing कर रहा है तो वो क्या हो जाएगा उसे avoid करना होगा businessman को with unfair trade and practices businessman not only lose his reputation but it is punishable सिर्फ और सिर्फ इससे reputation नहीं जाएगा साथ ही साथ उन्हें जो है punishment भी दी जाएगी the punishment can be in the form of fine fine भी लग सकता है और साथ ही साथ उन्हें jail भी हो सकता है और दोनों भी हो सकता है the businessman must have the social objective to avoid these practices for profit profit earn करने के लिए किसी भी businessman को unfair trade and practices नहीं करना चाहिए क्योंकि इसके साथ ही साथ वो अपने customer भी lose कर रहे हैं अगर उनको पता चलता है और reputation उनकी खराब हो जाएगी market में तो अब हम देखेंगे S जो है वो किसलिए stand करता है और उसे भी हम समझेंगे detail में तो चलिए देखते हैं S stand करता है supply of desired quality of products इससे मतलब है customer वही products को buy करना पसंद करते हैं जिसमें उनको quality की satisfaction मिले देखो सबसे पहले यहाँ पे customer prefer to buy the products only when they are satisfactory quality वो satisfactory quality की होने चाहिए और वो reasonable price में customer को मिलना चाहिए ऐसा नहीं है कि product तो लेना चाह रहे हैं लेकिन उनसे कोई भी price आप charge करने लग गए ठीक है उन्हें reasonable price में वो product जो है मिल जाना चाहिए quality may be different for different products देखो quality है न वो different products के लिए different different हो सकते हैं जैसे कि हम example ले लगते हैं for consumer goods such as refrigerator, tv, car, scooter उन लोगों के लिए जो quality रहेगा वो durability रहेगा ठीक है यह कितने दिन चलते हैं ठीक है टीवी कितना दिन चलेगा car कितना चलेगा, refrigerator, scooter कितने दिन चलेगा वो उसके durability उसकी quality होती है वैसे ही अगर हम product की बात करें जैसे cooker हो गया, gas हो गया cylinder की बात करें तो उसमें quality होता है safety, आप अगर ऐसे products में safety नहीं देंगे, अच्छी quality के safety जो नहीं देंगे तो आपके customer जो आपके products buy नहीं करेंगे, अगर वहीं पर हम बात करें, pulses, spices, medicines, तो वहाँ quality आजाती है, purity की, आप purity देंगे, उसमें quality देखो, हर एक product में quality का मतलब होता है दूसरा, तो वो product में depend करता है कि आपकी product क्या है, और product में durability, safety और purity जो है, आपके qualities होंगे, अगर वैसे ही कोई भी market में, जो है, survive करना चाहता है, businessman long run के लिए तो वो अपने goodwill को अपने reputation को market में जो है, बरकरार रखना चाहता है, तो ये qualities उनको देना ही देना होगा, और businessman must supply the products with the right quality at right price अगर कोई भी business अपने product को जादा से जादा sale करना चाहता है, with social objectives, social objectives को follow करना पड़ेगा आप अपने customers को safety दो, आप अपने customer को durability दो, आप अपने customer को purity दो, और वो भी right price में, तभी आपके customers आपके product जो हैं लेंगे चलिए अब देखते हैं, जो next S है हमारे trick में वो क्या है, उसे भी हम समझते हैं last S stand करता है, social services और community services के लिए तो देखो, जितने भी बड़े-बड़े organization होते हैं वो क्या करते हैं, social project जो है, undertake करते हैं जिसे कि वो लोगों की भलाई कर सके, donation के थ्रू, charity के थ्रू और जितना जादा भी पैसे NGO को जरूरत है government organization जो welfare के लिए चलाए जा रही है तो वहाँ पे बड़े-बड़े businessmen जो है, charity देते हैं donation देते हैं, तो ये topic उसे से relate करता है, तो चलिए इसे भी हम समझते हैं, the large business houses undertake various projects of community services such as running charitable schools and hospitals, देखो बहुत सारे बड़े-बड़े organization social projects पे काम कर रहे हैं community services के run कर रहे हैं, जैसे कि charitable schools हो गया है और charitable hospitals हो गया है the big company can help in social service program run by NGO, और बड़े-बड़े companies जो है, social services program में भी, जो NGO run कर रहा है, उसमें भी अपना contribution देते हैं, और government organization भी जो ऐसे welfare run कर रहा है, उसे भी जो है अच्छा खासा amount जो है, वो हर साल donate करते हैं, charity में देते हैं, तो example के लिए हम देख सकते हैं कि Tata जो है, वो अपना हर साल spend करता है कुछ fixed amount as a donation, as a charity जिसे की लोगों की भलाई हो सके, तो hope ये सारे points भी आपको clear हो गए होंगे तो चलिए अब हम बात करेंगे social objective हमने discuss कर लिया है, और अब हम देखने वाले हैं human objective objectives of business में last है हमारा human जिसे हम individual objective भी कहते हैं तो चलिए इसे हम समझते हैं, देखो human objective जिसे हम individual objective कहते हैं, ये relate करता है, organization के employees से, किसी भी organization का success depend करता है, उनके employees पे, कि कितना ज्यादा effort वो जो है, उस work को perform करने के लिए, उस goal को achieve करने के लिए कर रहे हैं, तो चलिए इसे हम समझते हैं human और individual objectives are related to the employees of the organization, ये किस से relate करता है organization के employees से relate करता है employees are the valuable resource who contribute significantly to success in business किसी भी organization के success के पीछे सबसे important resource होते हैं, employees जो contribute कर रहे हैं organization के success के लिए, to get maximum from the employees and to keep the employees motivated the business must take care of देखो, किसी भी employee को जब तक आप motivate नहीं करेंगे, आप उनसे maximum output जो है, नहीं निकाल पाएंगे, कोई employees जो है, अच्छे से काम नहीं कर पाएगा, तो आप उनको time to time motivate करते रहे हैं, ठीक है, तो ये points को ध्यान में रखते हुए, जो है, कोई भी organization perform करता है, providing good working condition, आप अपने employees को जो है, good working conditions दी दिये, जहां पे वो employees comfortably आपके organization में जो है, work कर पाएं, ठीक है, payment of a competitive and satisfactory wages and salary, देखो market में competition इतना जादा है, आपके organization के competitor, जो है, as compared to, उनके employees के salary से, आपके employees की salary को आप देखते हुए, जो है, salaries employees को देंगे, और wages उसी के हिसाब से जो है, आप provide करेंगे, तो वो क्या करता है, employees को आपके work के लिए, आपके organization के लिए, जो है, attract करके रखेगा, और लोग जो है, जो है, अच्छे से काम करेंगे, training and development for employees, growth and updating their knowledge, देखो, training and development facility, जो है, आप provide कराएंगे, अपने employees को, तो time to time, उनका knowledge, जो है, क्या होते जाएगा, update होते जाएगा, और employees के growth के लिए, ये important है, providing special benefits, such as, housing facility, medical facility, and free education of children, आप क्या करेंगे, अपने employees के लिए, जो है, कुछ special benefits, जो other competitor आपके नहीं करते हैं, आप अगर, क्या कर रहे हैं, housing facility, अपने employees को provide करा रहे हैं, medical facility, अगर provide करा रहे हैं, और उनकी children's के लिए, आप free education, अगर provide करा रहे हैं, तो वो employees, अच्छे से, आपके organization को, कभी भी छोडने से पहले, एक बार जरूर सोचेंगे, और आपके organization के growth के लिए, हमेशा motivated रहेंगे, और उसी के according जो है, उनके efforts आपके organization में दिखेगा, तो hope आपको clear हो क्या होगा, ये सारे points जो भी मैंने discuss किया, thanks for watching video till the end, like करे, share करे और subscribe करे